Principles of Systematics module 27, Morphological Characters. इस मॉड्यूल के अंदर हम Morphological Characters के बारे में देखेंगे। Morphological Characters क्या हैं? ये जैसा कि हमने पिछले मॉड्यूल के अंदर देखा कि करेक्टर एक ऐसी एट्रीब्यूट है जिसकी मदद से हम एक टैक्सॉन को दूसरे टैक्सॉन से सेपरेट करते हैं। मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर ऐसे फीचर्स हैं जो कि अपेरेंटली वाज़े होते हैं, उसके मॉर्फोलॉजी से हम उसको आसानी से पहचान सकते हैं। अब Morphological Characters मुख्तलिफ़ किस्म के हो सकते हैं। ये एक्सटर्नल Morphological Characters भी हो सकते हैं, ये इंटरनल करेक्टर्स भी हो सकते हैं, एम्ब्रियोलॉजी या फिर कैरियोलॉजी, और इसी तरीके से साइटोलॉजिकल डिफरेंसेस इसके अंदर मौजूद हैं। इसी तरीके से जेनिटेलिक या जेनिटेलिया का जो स्ट्रक्चर है वो भी एक मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर है। अब हम देखते हैं सबसे पहले एक्सटर्नल Morphological Characters जो कि एक्सटर्नल बॉडी के अंदर आसानी से नज़र आ जाते हैं। जिस तरीके से अगर हम बर्ड्स के अंदर बात करें तो बर्ड्स के अंदर जो फैदर्स हैं, इसी तरीके से फिश या रेप्टाइल्स के जो स्केल हैं, ये एक्सटर्नल Morphological Characters हैं। इसी तरीके से अगर हम मैमल्स के अंदर बात करें तो मैमल्स के अंदर पिलेज एक एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर है। इसी तरीके से जेनिटेलिया का जो स्ट्रक्चर है ये एक ऐसा एक्सटर्नल करेक्टर है जिसको जिसकी बेस के ऊपर हम स्पीशीज़ को डिलिमिट कर सकते हैं, जिसकी बेस के ऊपर हम डिफरेंट स्पीशीज़ को सेपरेट कर पाते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम इंसेक्ट्स की बात करें तो इंसेक्ट्स के अंदर जो जेनिटेलिया का जो स्ट्रक्चर है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है as far as taxonomy is concern. इसको हम की एंड लॉक मॉडल से तशबीह दे सकते हैं। जिस तरीके से एक स्पेशल लॉक के लिए एक स्पेशल की होती है, इसी तरीके से इंसेक्ट्स के अंदर जो जेनिटेलिया का स्ट्रक्चर है, मेल जेनिटेलिया का स्ट्रक्चर, उसकी बनावट इस तरीके से होती है कि वो उसी स्पीशीज़ के फीमेल के अंदर एडजस्ट हो पाता है। ये जो इंसेक्ट्स के अंदर जो जेनिटेलिया का जो स्ट्रक्चर है ये इस वजह से अहम है कि इसकी बेस के ऊपर हम स्पीशीज़ को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इंसेक्ट्स के अंदर जब टेक्सोनॉमिक स्टडीज़ की जाती हैं तो जेनिटेलिया को सेपरेट करके उसकी ड्राइंग्स बनाई जाती हैं और इन ड्राइंग्स की बेस के ऊपर हम एक स्पीशीज़ को दूसरी स्पीशीज़ से सेपरेट करते हैं। इसी तरीके से जो कलरेशन है ये भी एक इंपॉर्टेंट टेक्सोनॉमिक करेक्टर है। ख़ासतौर पर अगर हम बर्ड्स के अंदर बात करें तो बर्ड्स के अंदर मोस्टली जो स्पीशीज़ हैं उनको कलर की बेस के ऊपर आइडेंटिफाई किया जा सकता है, लेकिन बहुत सारी एक्सेप्शनल केसेस भी हैं, जैसे कुछ सिबलिंग स्पीशीज़ होती हैं, वहाँ पे मसाइल आते हैं। इसी तरीके से रीफ फिश और बटरफ्लाइज, इनके लिए भी सेम कलर की बेस के ऊपर स्पीशीज़ को आइडेंटिफाई करना आसान होता है। इसी तरीके से सब स्पीशीज़, सब स्पीशीज़ में एक स्पीशीज़ के अंदर सम टाइम एक से ज़्यादा वेरिएशंस होती हैं, तो ये जो वेरिएशंस हैं ये कलर की वजह से हो सकती हैं और इन कलर्स की बेस के ऊपर हम इन स्पीशीज़ को आसानी से सेपरेट कर पाते हैं।